हेलो दोस्तों, देखिए ordnance factory से जिसने भी अप्रेंटिस कर रखा है, चाहे उसने ITI के बाद अप्रेंटिस किया हो या फिर फ्रेशर जो हो उन्होंने अप्रेंटिस कर रखा हो, चाहे आप किसी भी बैच से हैं, यदि आप अभी तक कहीं भी रिक्रूट नहीं किए गए हैं, मतलब कहीं भी यदि आप ज्वाइन नहीं किए हैं, तो ये वीडियो आपके लिए खास होने वाला है, क्योंकि ordnance factory से जितने भी अप्रेंटिस किए हुए बंदे हैं उनका भविष्य जो है अब इस कोर्ट के फैसले पर टिका हुआ है और इस कोर्ट का फैसला जो है वो परसों आने वाला है। जी हाँ, परसों कोर्ट फैसला करके देगा कि क्या इनकी डायरेक्ट JOINING होगी या फिर क्या प्रोसेस किया जाएगा, इसके बारे में मैं इस वीडियो में बात करूंगा। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाया था आज से 10-15 दिन पहले, इस तरह के वीडियो को ordnance factory board सभी फैक्ट्रियों के जीएम से भर्ती, प्रमोशन, पेंशन इत्यादि का डेटा मांग रहा था। इसका मैं नोटिस भी मैंने आपको दिखाया था। देखिए इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि ऑल सीनियर मतलब जनरल मैनेजर से ofb ने है अपना डेटा मांगा था, किसी का डेटा मांगा था, तो कोर्ट केसेस का, मतलब जितने भी पेंडिंग कोर्ट केसेस, देखिए लिखा हुआ है pending court cases in personal matters, मतलब जितने कर्मचारी हैं उनके मैटर से रिलेटेड। मैटर किस किस तरह का हो सकते हैं, चाहे वो रिक्रूटमेंट से संबंधित हो, promotion, MACP, leave, pension, seniority, disciplinary, pay and allowance, या फिर vigilance, IR, transfer, industrial dispute, union related problems, या फिर फैमिली मेंटेनेंस, या फिर कंट्रैक्चुअल एम्प्लॉय जो थे इनसे रिलेटेड, मतलब जितने भी तरह के वर्क होते हैं, यदि किसी तरह का कोई भी डिस्प्यूट हो उनमें, यानी किसी तरह का कोई भी दिक्कत हो किसी कर्मचारी को, यदि उससे संबंधित उसने केस कर रखा है, तो उन सबका डेटा हर फैक्ट्री के जीएम को, यानी इकतालीसों जो फैक्ट्री हैं उनके जीएम को ofb board को देना था। तो इसके लिए डेट सेट किया गया था कब तक का, एक डेडलाइन था कि 10 अगस्त तक आपको पूरा का पूरा डेटा उसको दे देना है। तो ये डेट तो ख़त्म हो गया है। अब इसके बाद मैं बता दूं कि अप्रेंटिस जितने किए हुए हैं इनके लिए एक कोर्ट केस लड़ा जा रहा है। हमारे कुछ भाई बंधु हैं जो लोग इसके केस को आगे बढ़ा रहे हैं, इनका नाम मैं आगे बता दूंगा आपको। ये लोग काफ़ी सराहनीय कार्य कर रहे हैं। सोचिए, इन लोगों ने काफ़ी लंबे समय से कोर्ट में केस कर रखा है और लोग खुद के बलबूते उस केस को आगे बढ़ा रहे हैं। ना ही आज तक इन्होंने किसी से मदद ली, ना किसी से कुछ कहा। तो उम्मीद है कि ये लोग आपके फेवर में ही सारा वर्क करेंगे। और देखिए हुआ क्या है कि यहाँ पे अब फैसला जो है वो अब कोर्ट को देना है। ये कोर्ट कौन सा है, तो हाई कोर्ट जैसे इलाहाबाद का। इसमें मैं आपको बता दूं, देखिए केस नंबर वगैरह मैं आपको दिखा नहीं सकता क्योंकि ये थोड़ा सा कॉन्फिडेंशियल है। तो यहाँ पे देखिए आपको मैं बता दूं कि ये फर्स्ट हियरिंग जो हुआ था इस केस का, यानी इलाहाबाद हाई कोर्ट में, ऐसे वैसे तो ये केस जो है वो बहुत लंबा चम-, समय से चल रहा है, ठीक है, लेकिन मैं पहले की हिस्ट्री यदि बताऊँ तो बहुत लंबा टाइम लग जाएगा, वीडियो लंबी हो जाएगी। तो मैं वीडियो को लंबा ना करते हुए बस ये बता दूँ कि ये जो अभी की स्थिति है, जिस कोर्ट में केस चल रहा है, वहाँ पे आपका मतलब पिटीशन कब फाइल किया गया था, तो 10/5/2017 को, ठीक है, 2017 में पाँचवें महीने में 10 तारीख को ये पिटीशन फाइल किया गया था। पिटिशनर कौन-कौन है, Ajay Kumar and two others. बहुत सराहनीय कार्य कर रहे हैं अजय भाई आप। यदि आप लोग भी इसके इनके कार्य से खुश हैं तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे कि किसी भी समय यदि इनको किसी भी संसाधन की ज़रूरत होती है, चाहे वो फिजिकली, मेंटली, इकोनॉमिकली, तो आप लोग साथ देंगे या नहीं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, ताकि भाई को लगे कि ना हमारे साथ बहुत सारे लोग खड़े हैं। देखिए दस पाँच दो हज़ार सत्रह को ये केस फाइल किया गया था और इसमें फर्स्ट हियरिंग हुई थी आपकी बारह मई को। बारह मई दो हज़ार सत्रह को इसकी फर्स्ट हियरिंग हुई थी। उसके बाद से लगातार केस जो है वो आगे बढ़ते जा रहा है। मैं आपको दिखा दूं ये केस कितना लंबा चलते जा रहा है। देखिए यहाँ पे दस दो हज़ार सत्रह में हुई, फिर उसके बाद दो दो हज़ार उन्नीस, फिर तीन दो हज़ार उन्नीस, फिर चार दो हज़ार बीस, तरह से लगातार डेट बढ़ते गया और हर बार कुछ ना कुछ सुना गया है। और हर बार फैसला जो है, मतलब कोर्ट ने जब केस को, सॉरी, केस जज ने जब कोर्ट को एडजर्न किया तो हम लोगों के फेवर में ही कुछ ना कुछ बोल के एडजर्न किया है कोर्ट को। ऐसा नहीं है कि हम लोगों से मतलब ऐसा किया जा रहा है कि हम लोगों को दबाया जा रहा है, नहीं, हम लोगों के फेवर में ही कोर्ट जो है वो आगे बढ़ा रहा है इस मामले को। तो उम्मीद है कि आगे भी बढ़ाएगा। अब देखिए इसका अगला फैसला जो है, देखिए हमने बताया था कि 10 तारीख को डेडलाइन है, तो 10 तारीख को एक हियरिंग हुई थी इसकी, दस आठ दो हज़ार इक्कीस को भी इसकी एक हियरिंग हुई थी, लेकिन फिर से इसके डेट को बढ़ा दिया गया कि अगले सुनवाई तक इसको फिर से अभी पेंडिंग रखा जाएगा। तो अगली सुनवाई कब होनी है, इसकी तारीख कब है, मैं आपको बता दूं। देखिए अगली सुनवाई की तारीख आपकी है 26 अगस्त को, ठीक है, 26 अगस्त को इसकी अगली तारीख मिली है। उसी दिन देखिए यहाँ पे दिखा हुआ आपको दिख रहा होगा 26 अगस्त 2021, ये इसकी अगली डेट है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हियरिंग डेट 26 अगस्त 2021 को फिर से होगा और इसमें देखते हैं कि क्या फैसला निकल के आता है। और उम्मीद है कि जो भी फैसला होगा वो अप्रेंटिसों के ही हक में होगा, क्योंकि इन लोगों ने अपने जीवन का एक पीक टाइम, जिस समय वो कुछ कर सकते हैं, वो समय दिया है इन फैक्ट्रियों को, इनमें अप्रेंटिस किया है, इनके लिए प्रोडक्शन किया है, इनमें काम सीखा है। तो उम्मीद है कि सरकार भी इसी फैसले पे रहेगी, क्योंकि पहले भी इस तरह की वैकेंसी होती थी तो सरकार चाहेगी ही कि स्किल्ड लेबर हमारे पास आए, क्योंकि यही ऐसे लोग हैं अप्रेंटिस करने वाले कि इनके पास सारे मशीनों को चलाने का ज्ञान है। क्योंकि यदि अप्रेंटिस डायरेक्ट वो भर्ती करते हैं तो उनको बहुत दिनों तो ट्रेनिंग देना पड़ेगा, लेकिन अप्रेंटिस जो है वो लोग ऑलरेडी ITI किए हैं और अप्रेंटिस किए हैं, उनके पास हर चीज़ का बहुत अच्छा नॉलेज है और अच्छी पकड़ है, वो लोग स्किल्ड हैं। तो उम्मीद है कि उन लोगों को इस केस में वरीयता मिलेगी और उन लोगों को ज्वाइन भी कराया जाएगा। तो इसलिए जितने भी अप्रेंटिस हैं बंदे, चाहे वो ITI करने के बाद अप्रेंटिस किए हों या फिर फ्रेशर रहकर अप्रेंटिस किए हों, वो लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे किस फैक्ट्री से हैं और किस बैच में उन्होंने अप्रेंटिस किया है, क्या ट्रेड रहा है, ये सारा कुछ आप लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और साथ साथ ये भी बताएंगे कि यदि ये जो पिटिशनर हैं अजय कुमार और दो अदर्स, इन लोगों को यदि कभी ज़रूरत पड़ेगी किसी चीज़ की, चाहे वो फिजिकल हेल्प हो, मेंटल हेल्प हो, इकोनॉमिकल हेल्प हो, जो भी हो, आप लोग करने के लिए तैयार हैं या नहीं, क्योंकि ये लोग आप ही के लिए लड़ रहे हैं और आप ही के लिए काम कर रहे हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा कि मैंने इसको किस आधार पर बताया है। और इसके लिए मैंने पिछला वाला वीडियो आपको दिखाई दिया कि इसमें फैक्ट्री ने कैसे मांगा था जीएम लोगों से पूरा डेटा। तो उम्मीद है कि आपको ये पसंद आया होगा। और ये इसी तरह का आप नोटिफिकेशन चाहते हैं हमेशा कि ordnance factory से जुड़ा हुआ हर नोटिस आपको मिलते रहे, तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको सबसे पहले सारी वीडियो मिल जाए। धन्यवाद।